Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आप देख रहे हैं pkcpiyush tech और मैं हूं आपके साथ पीयूष। तो आज की वीडियो में हम जानने वाले कैसे आपको अपने YouTube channel को customize करना है, कैसे उसमें प्लेलिस्ट का सेक्शन ऐड करना है, कैसे पर्टिकुलर प्लेलिस्ट को ऐड करना है, कैसे क्या करना है। मतलब बहुत सारे customization होते हैं जिसको आपको customize करके रखना होगा, तभी अगर आपका YouTube channel कभी वायरल हुआ, कोई वीडियो वायरल हुआ या किसी तक भी आपका YouTube channel गया और वो या किसी स्पॉन्सर तक चल गया, तो वो अगर आपके YouTube channel को स्क्रॉल करेगा तो उसको एकदम प्रोफेशनल लगना चाहिए, क्योंकि उससे आपका क्या बोलते हैं उसका पता चलता है कि आप कितना ध्यान देते हो YouTube में या कितने अच्छे से अपने channel को मेंटेन करके रखते हो। तो बस आज की वीडियो को देख लीजिए और जान लीजिए कैसे आपको अपने YouTube channel को बहुत अच्छी तरीके से customize करना। और बेसिकली मैं इसके बारे में वीडियो नहीं बनाता, लेकिन कम्युनिटी टैब में एक डाला था पोस्ट, भले इसमें, लेकिन सेकंड नंबर पे इसमें सबसे ज़्यादा परसेंटेज था और मैंने बोला था कि सब पे वीडियो बनाऊंगा, लेकिन जिस पे ज़्यादा परसेंटेज आएगा उस पर पहले वीडियो बनेगा। तो जिस पे ज़्यादा आया उस पर पहले बन चुका और अब इस पे था तो ये वाला वीडियो बना रहा हूँ। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिएगा और channel पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ हम अपने लैपटॉप के स्क्रीन पे आ चुके हैं। लैपटॉप की स्क्रीन पे आने के बाद आपको सिंपली से अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। अगर आप लैपटॉप पे नहीं कर रहे हो, मोबाइल पे कर रहे हो, तो भी आपको क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है अपने channel को customize करने के लिए, मिनिमाइज नहीं तो customize करने के लिए। तो सिंपली से आपको क्रोम ब्राउज़र पे जाके सर्च करना है youtube.com। youtube.com search कर लीजिएगा अपने क्रोम ब्राउज़र में। क्रोम ब्राउज़र में youtube.com search करने के बाद आपके सामने एक इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा, जो भी आपको मेरे स्क्रीन पे दिख रहा होगा। तो उस टाइप का इंटरफेस आने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली से बहुत सिंपल तरीके से आपको एकदम 3 डॉट्स पे क्लिक करना है। वहाँ पे साइड में आपको 3 डॉट्स दिख जाएंगे, तो 3 डॉट्स पे क्लिक कीजिएगा। और 3 डॉट्स पे क्लिक करने के बाद आपको डेस्कटॉप साइट पे ओपन, मतलब डेस्कटॉप साइट पे क्लिक करना है। तो आपके सामने इस टाइप का कुछ इंटरफेस आ जाएगा, इस टाइप का इंटरफेस। तो उसके बाद आपको यहाँ पे साइड कॉर्नर पे एक अपना लोगो दिख जाएगा channel का, तो उस channel के लोगो पे क्लिक करना है। अगर आपने अपने मेन channel से लॉगिन नहीं किया हुआ है तो आपको स्विच अकाउंट पे क्लिक करना है और अपने मेन channel से लॉगिन कर लेना। तो ये मेरा मेन channel नहीं है, ये से क्लिक करना है अगर आपने स्विच अकाउंट किया है तो। और यहाँ पे आपको youtube studio पे क्लिक करना है। और channel को customize करने के बाद एकदम channel जो है फॉर्मल लगता है और बहुत अच्छा डिजाइन लगता है। डिज़ाइन कर सकते हो customization से आप अपने channel को।
तो आपको यहाँ पे लेफ्ट कॉर्नर पे यहाँ पे डैशबोर्ड के नीचे आपको एक customization का ऑप्शन दिख जाएगा। customization पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने एक ऐसा इंटरफेस आएगा, ठीक है। मोबाइल में भी ऐसा इंटरफेस आएगा। एंड ऐसा इंटरफेस आने के बाद आपको तो पहले मिलता है channel ट्रेलर। तो आपको यहाँ पे अपने channel का ट्रेलर लगाना है। Channel trailer का मतलब होता है कि अगर आप चाहो तो एक, अगर आपने ट्रेलर पोस्ट किया है अपने channel पे, कि अगर शुरुआत channel अगर आपने बनाया था तो आपने कोई channel के बारे में बताने के लिए कोई वीडियो अपलोड किया है तो वो आप लगा सकते हो, या आप चाहते हो तो अपना सबसे पॉपुलर वीडियो या सबसे ज़्यादा व्यूज़ गेन करने वाला वीडियो या सबसे अच्छा वीडियो यहाँ पे लगा सकते हो, क्योंकि ये वही लोग देख सकते हैं जो नए नए आपके channel पे विजिट किए होंगे या नए नए सब्सक्राइबर जो आया होगा।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
और उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलता है फीचर्ड वीडियोस। इस फीचर्ड वीडियोस का ऑप्शन, और यहाँ पे अगर आप मान लीजिए आपने channel ट्रेलर लगा दिया है पहले से और आपको चेंज करना है तो आपको यहाँ पे 3 डॉट्स का ऐसी जैसी आप यहाँ पे जाओगे कर्सर को लेके या अपने फिंगर को लेके, तो यहाँ पे आपको एक 3 डॉट्स का ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे आपको चेंज का और रिमूव का ऑप्शन मिल जाता है। और अब आपको मैं बताता हूँ यहाँ पे दूसरा ऑप्शन क्या है, featured videos for returning subscribers.
Hey there. Subscribe to my channel.
यहाँ पे अगर कोई भी नया पुराना Subscriber जिसके लिए आपने कोई वीडियो बनाया हो या आपने सारे सब्सक्राइबर्स के लिए कोई वीडियो बनाया हो तो वो आप लगा सकते हो।
And also press this bell icon.
यहाँ पे 3 डॉट्स पे आप क्लिक कीजिएगा, channel चेंज वीडियो या रिमूव वीडियो पे आप क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ तक तो आप समझ गए। तो उसके बाद आपको मिलता है फीचर्ड सेक्शन। फीचर्ड सेक्शन पे आपको क्या करना है, यहाँ से आप अपने पूरे channel को customize कर सकते हो और फॉर्मल वे में ला सकते हो, वे में ला सकते हो। तो यहाँ पे आपको कैसे करना है, मान लीजिए आपको कोई दूसरा channel है या कोई अदर channel है तो आपको उसका अगर मान लीजिए यहाँ पे वो, तो उसके लिए आपको ऐड सेक्शन पे क्लिक करना है। ऐड सेक्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे फीचर्ड चैनल्स पे क्लिक करना है। फीचर्ड चैनल्स पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे देना है क्या है आपका channel का नाम या किस टॉपिक से आपका channel है जो दूसरा channel है। तो मान लीजिए वो आपने नाम ले दिया अदर बटन, और यहाँ पे आपको उस channel को सर्च कर लेना है, ठीक है। तो मैंने अपना एक मतलब ऐसे ही एक channel मेरा सर्च कर लिया।
Hey there.
तो उस channel को सर्च करके आपको ऐसे Click कर देना है और यहाँ पे डन पे Click करना है, तो वो आपका channel लग जाएगा, ठीक है।
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
अब आपको ऊपर नीचे कैसे करना है वो मैं आपको सिखा देता हूँ। मान लीजिए आगे पीछे कुछ भी लग गया, आप चाहो तो अपलोड को ऊपर कर सकते हो। देखिए अपलोड्स ऊपर चल गया ऐसे करके। यहाँ पे ये जो एरो दिख रहा है दो गो लाइन, इस पर टच कीजिएगा और बस नीचे स्लाइड कर दीजिएगा, तो ऐसे करके आप कर सकते हो। अब उसके बाद आपको अपलोड्स दिखाना है तो वही आपको ऐड सेक्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप अपलोड्स पे क्लिक करोगे तो यहाँ अपलोड्स आप जितना भी वीडियो अपलोड किए होंगे तो वो वाला सेक्शन ऐड हो जाएगा। उसके बाद अगर आप चाहते हो पॉपुलर अपलोड्स, मतलब जिसमें ज़्यादा व्यूज़ आया हो उसके हिसाब से, तो आप यहाँ पे Popular uploads पे क्लिक कीजिएगा तो वो popular uploads
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
वाला लग जाएगा।
तो वैसे ही करके आप लगा सकते हो। यहाँ पे आपको सारा ऑप्शन मिल जाएगा, live now, past live streaming, upcoming live streaming, streaming और सिंगल प्लेलिस्ट अगर आप ऐड करना चाहते हो, देख सकते हो आप सिंगल प्लेलिस्ट अगर आप ऐड करना चाहते हो कोई भी एक सिंगल प्लेलिस्ट, तो वो आप ऐड कर सकते हो। यहाँ से आपका सारा प्लेलिस्ट आ जाएगा। कोई और प्लेलिस्ट, किसी और का प्लेलिस्ट ऐड करना चाहते हो अपने channel पे, लेकिन व्यूज़ उसी को मिलेगा, टेंशन मत लीजिए। तो मल्टीपल प्लेलिस्ट आप ऐड कर सकते हो, क्रिएटेड प्लेलिस्ट आप ऐड कर सकते हो, जो भी आपका यहाँ पे ऑप्शन रखा हुआ है। ये अपकमिंग, अगर आपको ये हटाना है तो आपको यहाँ पे, मतलब अगर कोई भी सेक्शन को हटाना है तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है, थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है उस सेक्शन के, और यहाँ पे रिमूव सेक्शन पे क्लिक कर देना है, तो वो सेक्शन हट जाएगा। और जो भी आप चेंजेस करोगे ना इन तीनों चीज़ों में करने के बाद आपको यहाँ पे सीधे पब्लिश पे क्लिक करना है। अगर आप पब्लिश पे क्लिक नहीं करते हो तो आपका ये जो भी चेंजेस है वो कंप्लीट तो हो जाएगा, लेकिन आपका सेव नहीं होगा, तो फिर वही वापस वैसा ही जैसे था वैसा हो जाएगा। तो इससे आपको दिक्कत हो सकता है। अगर आपको मेरा आवाज़ थोड़ा ख़राब लग रहा है तो थोड़ा सा मेरे गले में थोड़ा दिक्कत हो रखा है, इसीलिए तो मुझे थोड़ा सा तबीयत भी मेरा ख़राब नहीं हो, मतलब ख़राब है, सॉरी ख़राब है इसीलिए। उसके बाद आपको मिलता है ब्रांडिंग का ऑप्शन। ब्रांडिंग का ऑप्शन होता है आपके channel में लोगो, अगर आप लोगो लगाना चाहते हो, चेंज करना चाहते हो, रिमूव करना चाहते हो, तो वो आप यहाँ से कर सकते हो। और उसके बाद आपको channel बैनर, अगर आप दोनों बनाना सीखना चाहते हो तो आपको मेरा ये वाला channel चेकआउट करना होगा, जिसमें अभी मैं customization कर रहा हूँ pkcpiyush editz को।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
यहीं पे आपको सारा मिल जाएगा वीडियोस देखने के लिए। तो ये दोनों आप बनाना सीख सकते हो। और ये वाला जो है वीडियो वाटरमार्क, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मैं अभी आपको सिखाता हूँ। वाटरमार्क लगा दोगे तो उससे क्या होगा, जब भी कोई लोग उस पर क्लिक करेगा, मतलब ये तो सिर्फ डेस्कटॉप पे अगर कोई खोलता है वीडियो को तो ही दिखेगा, तो अगर कोई भी इस लोगो पे क्लिक करेगा तो आपके channel को इजीली सब्सक्राइब कर सकता है। लोगो पे क्लिक करने के बाद, इस सब्सक्राइब now पे क्लिक करने के बाद उसको सब्सक्राइब का बटन आ जाएगा और वो सब्सक्राइब कर सकता है डायरेक्ट। वो आप लगा दीजिएगा और आप समझ जाओगे अपने आप।
Hey there. Subscribe to my channel.
बस लगा दीजिएगा यहाँ पे कोई भी PNG image, PNG में लगाइएगा, ठीक है।
And also press this bell icon.
और इतना लगाने के बाद फिर से पब्लिश कर दीजिएगा। लोगों को वो बताता है आप लोगों को कहाँ कहाँ मिल सकते हो, अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का नाम, लिंक वो आप लगा सकते हो यहाँ पे। और आप कौन कौन से लैंग्वेजेस का इस्तेमाल करते हो अपने channel पे वो आप लगा सकते हो यहाँ पे ऐड लैंग्वेज करके। तो इससे लोगों को पता चलेगा आपके बारे में और आपके channel के बारे में। और यहाँ पे आपको कोई भी अगर कुछ भी लगाना है, इंस्टाग्राम का लिंक, तो सिंपली से उसका नाम लिखना है, जो भी ऐप का लिंक लगाना है उस ऐप का नाम, और उस लिंक को लाके यहाँ पे पेस्ट कर देना और वो Inter हो जाएगा।
Hey there. Subscribe to my channel.
आप यहाँ पे कम से कम 5 गो लगा सकते हो, उससे ज़्यादा नहीं।
And also press this bell icon.
यहाँ पे आपको ऐड लिंक करना होगा, उसके लिए आपको फिर एक को हटाना पड़ेगा। तो यहाँ पे मेरा 5 गो तो वैसे लगा हुआ नहीं है, 5 गो, हाँ 5 गो नहीं लगा हुआ, इसलिए एक गो लग सकता है। तो यहाँ पे आपको एक गो लगाना होगा, 5 गो लगा सकते हो एंड तक। तो ये सब आप चेकआउट कर सकते हो, मेरे channel पे भी जाके लिंक्स लगा हुआ है कि नहीं। देखिए फर्स्ट 5 आप देख सकते हो, यहाँ पे देख सकते हो फर्स्ट 5, यहाँ आप सेट कर सकते हो। तो 5 हद तक 5 लगा सकते हो। और उसके बाद आपको नीचे मिलता है बिजनेस ईमेल का ऑप्शन। यहाँ पे आप अपना बिजनेस ईमेल लगा सकते हो। कोई आपके साथ स्पॉन्सरशिप करना चाहता है, स्पॉन्सरशिप देना चाहता है, तो वो आपके बिजनेस ईमेल पे जाके ईमेल कर सकता है। ये वाला पब्लिश वाला आइकन पे आपको क्लिक करना और यहाँ आपका channel पब्लिश हो जाएगा और पूरा कस्टमाइज्ड हो जाएगा। आपका channel कस्टमाइज्ड हुआ है कि नहीं वो आपको देखना है।
Hey there. Subscribe to my channel.
तो आपको सिंपली से youtube.com पे जाना है और वहाँ पे आपको जाने के बाद आपके channel पे क्लिक करना है और your channel पे क्लिक कर देना।
And also press this bell icon.
Your channel पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपका पूरा channel यहाँ पे दिख जाएगा, जैसे सब्सक्राइबर्स को दिखना चाहिए वैसा दिखेगा आपको यहाँ पे फिलहाल। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कैसा कैसा मेरा channel है। मेन channel नहीं है ये, पहले ही बता दे रहा हूँ। अभी मेन channel पे ही वीडियो डाल रहा है नहीं वाला, तो मेन channel कहाँ से होगा ये। तो आप देख सकते हो ऐसा ऐसा customization लोगों को दिखता है। अगर आपको सीखना है कि यहाँ पे कीवर्ड्स कैसे डाला जाता है अपने channel का कीवर्ड्स, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो या इंस्टाग्राम पे डीएम नहीं कमेंट करके बता दीजिएगा। और ये रहा आपका सारा अबाउट और ये रहा आपका सर्च बॉक्स। तो बस ऐसे ही आप customize कर सकते हो अपने channel को। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और channel पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। और नए नए कंटेंट के लिए जल्दी से अभी अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए आज की वीडियो को यही एंड करते हैं।